गुड मॉर्निंग आज हम लोग चैप्टर नंबर थर्टी स्टार्ट करेंगे <clears throat> Development of education इसमें पहले हम लोग पढ़ेंगे अंडर कंपनी रूल और उसके बाद पढ़ेंगे आफ्टर कंपनी रूल। तो फर्स्ट जो सिक्सटी इयर्स थे उसमें इंडिया में इसका डोमिनेंट बना रहा ईस्ट इंडिया कंपनी का, और फिर ये ट्रेडिंग से 1813 के बाद ये प्रॉफिट मेकिंग बन गई। और जब ये, जब इसका, उस उस दौरान इसका कोई भी इंटरेस्ट नहीं था एजुकेशन में, कोई भी टाइप का प्रमोशन नहीं किया उसने एजुकेशन के लिए। लेकिन कुछ माइनर एक्सेप्शंस थे जहाँ पे उसका इंडिविजुअल एफर्ट देखने को मिला। पहला, जब कलकत्ता मदरसा जब उसने बनाया तो ये वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा, वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा अठारह सौ इक्यासी में बनाया गया था, जिसमें स्टडी करना था जो मुस्लिम लॉज थे, काजी का, क्योंकि काजी और मुफ्ती, काजी और मुफ्ती, काजी जो था, काजी वो न्याय के बारे में जानता था, मुसलमानों के न्याय के बारे में, और शरिया कानून उसके लागू करता था। इसलिए एट नाइन सेवनटीन एट्टी वन में कलकत्ता मदरसा। उसके बाद संस्कृत कॉलेज जो है इस्टेब्लिश किया गया जोनाथन डंकन। डंकन ने डंका बजा दिया संस्कृत का। तो जोनाथन डंकन ने, ये रेसिडेंट थे बनारस के, वहीं पे एटीन दस साल बाद सेवनटीन नाइन्टी वन में फर्स्ट जो हिंदू लॉ और फिलोसफी के लिए खोला गया। बाद में जो फोर्ट विलियम कॉलेज था ये सेटअप किया था वेस्ली के द्वारा 1800 में, क्योंकि नाइन्टी फाइव से कहते हैं 1905 तक वो रहा था, इसलिए Lord William Lord Lord Wellesley जो था उसने फोर्ट विलियम कॉलेज उसने बनाया। और यहाँ पे ट्रेनिंग करता था सिविल सर्वेंट जो थे कंपनी के, उनकी लैंग्वेज और उनके कस्टम इंडियन के साथ में। और ये क्लोज हुआ 1802 में। जो कलकत्ता का मदरसा था, मदरसा और संस्कृत कॉलेज जो थे ये प्रोवाइड कर देते एक रेगुलर सप्लाई बनी रहे क्वालिफाइड इंडियंस की, जिससे कि वो हेल्प कर सकें एडमिनिस्ट्रेशन में। जो लॉ है कंपनी एडमिनिस्ट्रेशन कर सकें लॉ के अनुसार जो कंपनी की कोर्ट थी, और साथ में जो उनका ज्ञान है क्लासिकल ज्ञान उसको, और जो वर्नाकुलर वर्नाकुलर को यूज़ कर सकें कहते हैं इंडियन स्टेट्स में। जो जो इनलाइटमेंट इंडिया में इंडिया में जो इनलाइटमेंट चला और जो मिशनरीज ने स्टार्ट किया अपना प्रेशर गवर्नमेंट पे कि वो प्रमोट करे जो मॉडर्न सेकुलर और जो वेस्टर्न एजुकेशन है, उसके बाद वेस्टर्न एजुकेशन जो था वो रेमेडी बन गई फॉर सोशल, इकोनॉमिकल और political ills of the country. फिर मिशनरी जो थे वो मॉडर्न एजुकेशन जो थी डिस्ट्रॉय हो, हो, डिस्ट्रॉय द फेथ, डिस्ट्रॉय करेगी फेथ जो है इंडियंस का, और इस तरीके से वो, वो डिस्ट्रॉय करेगी फेथ उनका और उन, उनके खुद के रिलीजन के बारे में, और इस तरीके से टेक टेक टू क्रिश्चियनिटी, इस तरीके से हम उनको क्रिश्चियनिटी की तरफ ले जा सकते हैं। लेकिन सेरमपुर जो मिशनरी थी, सेरमपुर मिशनरी बंगाल में जो एक पर्टिकुलरली एंथुसियास्टिक थी, बहुत बहुत ही उसने स्प्रेड का एजुकेशन के बारे में। एक हम्बल बिगनिंग जो स्टार्ट होती है अट्ठारह सौ तेरह के बाद, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, क्योंकि इस समय कंपनी को लगभग सारी चीज़ें रोक दी गई थी, केवल चाय में वो अपना ट्रेड कर सकता था। और जो इनकॉर्पोरेट कर दिया कि जो प्रिंसिपल ऑफ इनकरेज करना पड़ेगा आपको लर्न इंडियंस को जो प्रमोट करें education modern science in the country. जो एक्ट था डायरेक्ट करता था कि जो कंपनी है वो सेक्शन लगाती है वन लाख रुपी, एक लाख रुपी अब आपको कहते खर्च करना पड़ेगा एजुकेशन के पर्पज़ से। तो ये टाइप ये, ये एक प्रिटी अमाउंट था जो नॉट मेड अवेलेबल टिल 1823, 1823 तक ये अमाउंट भी नहीं मिल पाया। और इसकी वजह से क्या हुआ कि कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी जो थी क्वेश्चन और क्वेश्चन और डायरेक्शन ये जो थी एक्सपेंडिचर के लिए होने लगी। मीनवाइल जो एफर्ट थे इनलाइटमेंट के, इनलाइटमेंट के इंडिया में, जैसे राजा राम मोहन रॉय जो बो रहे थे फ्रूट और जो ग्रांट कर रहे थे section for the Calcutta college setup करना चाहिए 1813 में बाय, बाय एजुके, एजुकेटेड बंगालीज। इंग्लिश जो थी एजुकेशन, इंग्लिश एजुकेशन जो है वेस्टर्न ह्यूमैनिटीज़ और जैसे साइंस और जो गवर्नमेंट है वो सेटअप करती तीन थ्री संस्कृत कॉलेज कलकत्ता, दिल्ली और आगरा में। जो ओरिएंटलिस्ट थे, ओरिएंटलिस्ट और एंग्लिश, एंग्लिस्ट कंट्रोवर्सी चलती है कि ज-, जो जनरल कमेटी थी पब्लिक इंस्ट्रक्शन की, कि जो एंग्लिस्ट हैं वो अर्ज कर रहे थे कि जो गवर्नमेंट स्पेंड करे, स्पेंड करना चाहिए एजुकेशन पे, जिससे कि एक्सक्लूसिवली और मॉडर्न स्टडी, मॉडर्न स्टडीज़ करानी चाहिए। जो ओरिएंट, ओरिएंटलिस्ट थे वो कहते थे कि जो वेस्टर्न साइंस है और जो लिटरेचर है वो टॉट होनी चाहिए, जिससे प्रिपेयर किए जा सकें student to take up jobs, jobs के लिए। और एम्फेसाइसिस उनका पूरा ध्यान जो होता था place expansion of the traditional Indian learning, expansion करना है जो ट्रेडिशनल इंडियन लर्निंग है। इवन जो एग्निलिस्ट थे ये डिवाइड, डिवाइड हो गए over the question of medium, किस मीडियम में इंस्ट्रक्शन दिया जाए। एक फ्रैक्शन जो था इंग्लिश लैंग्वेज को सपोर्ट करता है एज अ मीडियम, जो दूसरा था वो कहता था इंडियन को, इंडियन को उनके वर्नाकुलर लैंग्वेज में देना चाहिए। अब क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली एक ग्रेट डील होती है कन्फ्यूजन की कि अब इंग्लिश और वर्नाकुलर लैंग्वेज जो है medium, medium media, media of instruction क्या होना चाहिए और क्या उसका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए स्टडी का। तो लॉर्ड मैकुले माइन्यूट 1835 आता है जो कि फेमस रहा, और मैकुले माइन्यूट जो सेटल करता है कि जो रो है फेवर में कि एंग्लिस्ट के एंग्लिस्ट में जिनको जो कहते थे वर्नाकुलर को सपोर्ट करते थे, और ये लिमिटेड गवर्नमेंट रिसोर्स जो हैं वो डिवोट करेंगे टीचिंग वेस्टर्न साइंस और लिटरेचर के लिए through medium of English language alone. लेकिन मैकुले का कहना था कि Indian learning was inferior to European learning, Indian की जो लर्निंग है वो इन्फीरियर है यूरोपियन लर्निंग से, इसलिए which was true as far as, क्योंकि जो फिजिकल और सोशल साइंस है in, in the contemporary stage was concern.
जो गवर्नमेंट थी उसने देखा कि इंग्लिश जो है as a medium of instruction अगर स्कूल में, स्कूल और कॉलेजेस में रहा तो open a few English schools and colleges instant a large number of elementary schools भी खोले गए। दस नेग्लेक्टिंग उन्होंने मास एजुकेशन को नेग्लेक्ट किया। जो ब्रिटिश प्लान कर रहे थे कि वो एजुकेट करेंगे small section of the upper और मिडिल क्लास, अपर और मिडिल क्लास के छोटे से पोर्शन को कहते हैं पढ़ाएँगे और ये जो क्रिएट करेगा एक क्लास जिससे कि Indian Indian in blood blood में इंडियन होंगे एंड कलर, ब्लड और कलर में इंडियन होंगे but English in taste, English in taste, English in, English in taste. The British plan to educate a small portion of the upper and middle class, thus creating a class Indian, Indian in blood. Blood में इंडियन होने चाहिए और कलर में भी इंडियन, बट जो इंग्लिश इन टेस्ट, टेस्ट में इंग्लिश नहीं, इन ओपिनियन, इन मोराल और इन इंटेलेक्चुअल। लेकिन ये जो एक्ट था इंटरप्रेट करता था बिटवीन the government और जो मासेस थी और इस तरीके से इनरिच करता था जो वर्नाकुलर्स थे by their knowledge of western science और लिटरेचर जो रीच कर रहे थे मासेस तक। अब इसको डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी कहते हैं। डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी, छन छन के नीचे जाना। जो मॉडर्न आइडियाज़ थे if not education did filter down to the masses, और ये जो था not in the form desire by the rulers but जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, जो प्रेस थी, पैम्पलेट थे, पब्लिक प्लेटफॉर्म्स थे, जो मॉडर्न एजुकेशन थी न ओनली हेल्प कर रही थी ये प्रोसेस को by making available the basic literature जो फिजिकल और सोशल साइंसेस की थी, जो नेशनलिस्ट और जो स्टिमुलेट कर रही थी उनकी कैपेसिटी और सोशल एनालिसिस। अब अदरवाइज जो कंटेंट था, स्ट्रक्चर और जो कैरिकुलम, कैरिकुला था वो मॉडर्न एजुकेशन जो सर्व कर रहा था सोशल इंटरेस्ट। अब एफर्ट जो था, effort of Thomson, effort of Thomson में जो जेम्स थॉम्सन होते हैं lieutenant governor of North West provinces 1843 और 53 में ये डेवलप करते हैं एक comprehensive scheme of village education through जिससे मीडियम ऑफ वर्नाकुलर लैंग्वेज, और ये इन these village, इन सभी विलेज में क्या होता है, स्कूल जो यूज़फुल होता है सब्जेक्ट में, और ये मेंसुरेशन और एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ाया जाता था। लेकिन जो पर्पस था वो ट्रेन करना जो पर्सनल हैं for the newly setup revenue and public work department. ये, ये जो मैथ और जो मैथ मेंसुरेशन एग्रीकल्चर इसलिए कराया जा रहा था जिससे कि उन्हें जो न्यू जॉब्स हैं उसमें कहते हैं रेवेन्यू और पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में उनको भर्ती किया जा सके। वुड्स डिस्पैच 1854, जो 1854 का वुड्स डिस्पैच था, चार्ल्स वुड डिस्पैच, ये प्रिपेयर किया किया गया कि एजुकेशनल सिस्टम जो है इंडिया के लिए उसके लिए, और इसे मैग्ना कार्टा कहा जाता था इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया। ये, ये जो डॉक्यूमेंट था पहला कंप्रेसिव प्लान था जो स्प्रेड कर रहा था एजुकेशन इन इंडिया। पहला कि ये, ये, ये पूछा गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि एज्यूम ये रिस्पॉन्स, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी एजुकेशन के मामले में मासेस के लिए, जो क्या कहते हैं उसे डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी जो मैकुले ने दिया था at least on paper, paper पे दिखना चाहिए। उसके बाद दूसरा जो था जो सिस्टमाइज्ड और जो हायरार्की है फ्रॉम वर्नाकुलर प्राइमरी स्कूल जो है इन विलेज, विलेज में वर्नाकुलर लैंग्वेज में उनके स्कूल होने चाहिए बॉटम लेवल पे। साथ में जो फॉल जो एंग्लो वर्नाकुलर हाई स्कूल होने चाहिए और जो एफिलिएटेड होंगे college at the district level. ये जो एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटी होंगी, एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटीज़ और एफिलिएटेड कॉलेज होंगे प्रेसिडेंसीज टाउन में कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास। ये रिकमेंड ये रिकमेंड किया गया कि इंग्लिश जो है मीडियम होना चाहिए इंस्ट्रक्शन का ऑफ हायर स्टडीज़ और वर्नाकुलर एट स्कूल लेवल। लेकिन बाद में स्ट्रेस दिया गया जो फीमेल और वोकेशनल एजुकेशन जो है वो भी टीचिंग करनी होगी, ट्रेनिंग देनी होगी। और ये भी लेट डाउन की एजुकेशन जो है इम्पार्शियल इन स्कूल और इंस्टीट्यूशन में इम्पार्शियल होनी चाहिए और किसी रिलीजन को ध्यान में रख के ना हो कि बल्कि सेकुलर हो। ये भी रिकमेंड किया गया जो सिस्टम है grant in aid to encourage private enterprises. Development क्या हुआ है 1857 के बाद जो यूनिवर्सिटी थी कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास और सेटअप हो गई। बाद में जो डिपार्टमेंट Department of education थे वो भी सेट हो गए ऑल प्रोविंसेस में। बेथून स्कूल, बेथून स्कूल बहुत इंपॉर्टेंट, बेथून स्कूल जो फाउंड फाउंड किया था J E D Bethune, J E D Bethune Calcutta में। ये पहला फ्रूट था जो पावरफुल मूवमेंट जो था एजुकेशन का ऑफ वुमेन जो एरोज हुआ था एट्टी अट्ठारह सौ चालीस में, अट्ठारह सौ पचास में। बेथून जो था उसके प्रेसिडेंट जो थे काउंसिल ऑफ एजुकेशन जो क्या कहते हैं मोस्टली वो बेथून एफर्ट जो करता था इस, इस गर्ल्स स्कूल, गर्ल्स स्कूल जो था उसके लिए सेटअप किया गया था। और साउंड जो फुटिंग और जो टॉट किया जाता था गवर्नमेंट ग्रांट इन एड और इंस्पेक्शन सिस्टम था। अब जो agriculture institute of Pusa Bihar में जो था, इंजीनियरिंग कॉलेज ऑफ रुड़की, ये भी स्टार्ट किए गए। और ये जो आइडिया था method of Wood's dispatch, Wood's dispatch dominated ये the field of the five decade पचास सालों में। और देख रहा था कि जो रैपिड वेस्टर्नाइजेशन हो रहा है एजुकेशन का सिस्टम इन इंडिया और विद एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जिसमें जो रन करेंगे यूरो यूरोपियन हेडमास्टर्स और प्रिंसिपल। मिशनरी जो होंगे वो इंटर इंटरप्राइज करेंगे जो प्ले करेगा उनका अपना पार्ट, और जो धीमे धीमे जो प्राइवेट इंडियन एफर्ट है ये अपीयर होने लगा इस फील्ड में। After that crown took over अट्ठारह सौ फर्स्ट वर्ल्ड अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद हंटर कमीशन आया अट्ठारह सौ बयासी में और तिरासी में। अर्लियर स्कीम जो थी वो नेगलेक्ट करती थी प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन, लेकिन जब एजुकेशन शिफ्ट होने लगी प्रोविंसेस में भी 1870 में जो प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन थी वो सफ़र करने लगी because जो प्रोविंसेस थे already has limited resources at the disposal. 1882 में जो गवर्नमेंट अपॉइंट करती है एक commission under the chairmanship chairmanship of W W Hunter जो रिव्यू कर रहे थे जो, जो प्रोग्रेस थी एजुकेशन की इन द कंट्री सिंस जो डिस्पैच हुआ था 1854। और जो हंटर कमीशन मोस्टली जो कन्फाइंड थे कि इन, इनकी जो रिकमेंडेशन थी प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल एजुकेशन के लिए। जो कमीशन था वो पहला एम्फेसाइज करता था कि स्टेट जो स्पेशल केयर होगी वो रिक्वायर्ड फॉर द एक्सटेंशन और जो इम्प्रूवमेंट है ऑफ प्राइमरी एजुकेशन, और जो primary education should be imparted through vernacular. दूसरा जो रिकमेंड करता था जो ट्रांसफ़र होगा इस, इस control of the control of the control of the primary education to be newly setup सेट अप डिस्ट्रिक्ट और जो म्यूनसिपल बोर्ड होंगे। तीसरा जो रिकमेंड किया गया जो सेकेंडरी हाई स्कूल एजुकेशन होगी शुड हैव टू डिवीजन. पहला जो लिटरेरी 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 लिटरेसी होगी leading to be to leading up to the university. दूसरा वोकेशनल होगा, वोकेशनल में आपको कुछ ऐसा काम सिखाया जाएगा जिससे आप अपना काम धंधा कर सकें कॉमर्शियल कैरियर के लिए। चौथा कि था कि ड्यू करना जो अटेंशन है इन एडुकेट फैसिलिटीज़ होनी चाहिए फीमेल एजुकेशन के, स्पेशली जो आउटसाइड प्रेसिडेंसी टाउन्स में, और made recommendation for its spread. जो नेक्स्ट दो डिकेड रहे 20 साल, इसमें देखा गया जो रैपिड ग्रोथ और एक्सपेंशन हो रहा था सेकेंडरी और जो कोलेगिएट एजुकेशन वो with with the participation of Indians. अब जो मोर टीचिंग इसकम एक्सामिंग यूनिवर्सिटीज़ जो थी सेटअप करी गई पंजाब यूनिवर्सिटी अट्ठारह सौ बयासी में और जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी थी अट्ठारह सौ एट्टी सेवन, एट्टीन एट्टी सेवन में। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904, ये पहला एक्ट था जो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट था 1904 में। ये ड्रॉ करा ट्वेंटी सेंचुरी का कुछ पॉलिटिकल अनरेस्ट थे और जो ऑफिशियल व्यू था कि जो अंडर प्राइवेट मैनेजमेंट होना चाहिए, जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है और ये डेटीरियोरेटेड होनी चाहिए जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के साथ, और फैक्ट्रीज जो हैं प्रोड्यूस करें अपना पॉलिटिकल रेवोल्यूशनरीज। जो नेशनलिस्ट थे वो एक्सेप्ट करते थे जो डिक्लाइन हो रहा है क्वालिटी में, बाद में एक्सक्यूज़ की गवर्नमेंट जो है not doing anything to eradicate literacy, literacy के लिए वो कोई सरकार कुछ नहीं कर रही है। 1902 में जो रैलिश कमीशन था वो सेटअप किया गया कि वो गो इनटू कंडीशन देखे और प्रोस्पेक्ट करे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं भारत में, और साथ में सजेस्ट करे जो मेजर्स होने चाहिए इम्प्रूवमेंट के लिए इन the constitution और एंड वर्किंग। कमीशन क्या कहते हैं जाती रिपोर्ट करती है प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन में, और बेस कर बेस्ड ऑन इट्स रिकमेंडेशन जो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट है वो पास किया जाता है 1904 में। एज पर द एक्ट कहा जाता है कि जो पहला की यूनिवर्सिटी जो है वो to give more attention to study and reach, पहला की यूनिवर्सिटी जो है उनको मोर अटेंशन देना होगा जिससे कि स्टडी और रिसर्च कर सकें। दूसरा अलाउ नंबर जो है फेलोज़ के जो नंबर हैं फेलोज़ ऑफ यूनिवर्सिटी और जो पीरियड है इन ऑफिस वर रिड्यूस कम किया जाए, मोर जो फेलोज़ हों वो नॉमिनेट किए जाएँ बाय द गवर्नमेंट. अब तीसरा जो था गवर्नमेंट जो है हैव हैव पावर, गवर्नमेंट के पास पावर होनी चाहिए वीटो वीटो की यूनिवर्सिटी सीनेट रेगुलेशन रेगुलेशंस और ये अमेंड किया जा सके रेगुलेशन जिससे और पास कर सके रेगुलेशन ऑन इट्स ओन। चौथा जो था कंडीशन जो है वो made sticker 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 for the affiliation of private college. जो कंडीशन है वो बहुत सख्त बनाई जाए जिससे कि एफिलिएशन जो है प्राइवेट कॉलेज का हो सके। और फिफ्थ की फाइव लाख जो रुपी है, पाँच लाख रुपए, पाँच लाख रुपए जो है आपको सेक्शन करना होगा पर पर for five years, five year for improvement of higher education and universities. Curzon justify करता है कि ग्रेटर कंट्रोल होना चाहिए over university in the name of quality और एफिशिएंसी। जो क्वालिटी है और जो एफिशिएंसी है उस पर ज़्यादा फोकस है, बट जो एक्चुअली जो देखा गया कि रेस्ट्रिक्ट एजुकेशन और to decline decline the educated towards the royalty of the government. लेकिन ज़्यादातर देखा गया जो एजुकेशन थी, जो एजुकेशन थी और जो उसके डिसाइपल थे एजुकेटेड टूवर्ड्स द रॉयल्टी होनी चाहिए गवर्नमेंट के, और इस तरीके से नेशनलिस्ट देख रहे थे कि ये उनका अटैम्प्ट जो था स्ट्रेंथ करना इम्पीरियलिज्म, और इस तरीके से जो नेशनल नेशनलिस्ट फीलिंग थी ये गोखले जी ने इसको रेट्रोग्रेड मेजर कहा, एक रेट्रोग्रेड मेजर कहा। Government resolution on education policy 1913। अब 1906 के बाद जो प्रोग्रेसिव प्रोग्रेसिव स्टेट हुआ था बड़ौदा, उसने इंट्रोड्यूस किया एक कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन थ्रू आउट अपने टेरिटरी में, और जो नेशनल लीडर्स थे वो चाहते थे कि जो गवर्नमेंट है to do so for British Indians, इसलिए गोखले ने एक पावरफुल एडवोकेसी करी थी जिसमें फॉर इट्स लेजिस्लेटिव असेंबली में उन्नीस उन्नीस सौ तेरह का जो रेजोल्यूशन था एजुकेशन पॉलिसी के लिए, और जो गवर्नमेंट रिफ्यूज़ कर रही थी कि to take up the responsibility of compulsory education होनी चाहिए, बट लेकिन जो एक्सेप्ट किया गया था पॉलिसी जो फॉर रिमूवल ऑफ इलिटरेसी, और जो ये कहा गया था कि प्रोविंशनल जो गवर्नमेंट है वो भी टेक, उनको भी लेना चाहिए अर्ली जो स्टेप जिससे कि प्रोवाइड की जा सके pre free elementary education to the poorers और मोर बैकवर्ड सेक्शन को। जो प्राइवेट एफर्ट थे वो इनकरेज कर रहे थे कि फॉर this कि जो क्वालिटी है, जो क्वालिटी है, जो क्वालिटी है सेकेंडरी स्कूल्स की वो भी इम्प्रूव होनी चाहिए, और जो यूनिवर्सिटी हैं वो डिसाइड करें, जो यूनिवर्सिटी हैं वो डिसाइड करें was to be established in each province, और ये टीचिंग जो एक्टिविटीज़ हैं ऑफ यूनिवर्सिटीज़ ये भी क्या कहते हैं इनकरेज करना चाहिए। अब 1917 में 1917 19 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म होता है तो सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन आता है। सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन, ये कमीशन जो है सेटअप किया जाता है कि ये सेटअप किया जाता है कि स्टडी और रिपोर्ट्स जो है कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी और बट जो उसकी रिकमेंडेशन है वो एप्लीकेबल हो मोर या less to the other universities also. जो रिव्यू किया जाता है कि इंटायर फील्ड है जो स्कूल से स्कूली शिक्षा से लेके यूनिवर्सिटी शिक्षा तक, ये जो है व्यू की जो इम्प्रूवमेंट लाना है यूनिवर्सिटी एजुकेशन और जो इम्प्रूवमेंट लाना है सेकेंडरी एजुकेशन, ये, ये एक टाइप का नेसेसरी प्री कंडीशन तक। बाद में ये अब देखा गया कि जो स्कूल्स हैं वो स्कूल का कोर्स जो होना चाहिए शुड कवर ट्वेल्व ईयर्स, बारह साल स्कूलिंग होनी चाहिए, और स्टूडेंट जो है इंटर करे university after a intermediate stage, intermediate stage के बाद rather than matric. For a three year degree होनी course, three year degree course होना चाहिए यूनिवर्सिटी में। और ये कैसे हो सकता है, पहला कि प्रिपेयर किया जाए स्टूडेंट को फॉर यूनिवर्सिटी लेयर, दूसरा रिलीव, रिलीव किया जाए यूनिवर्सिटीज़ को of a large number of, of below university standard students.
सी जो है प्रोवाइड की जाए एक कॉलिगेट एजुकेशन जिससे कि those not planning to go through university stage. एक सेपरेट बोर्ड होना चाहिए सेकेंडरी और इंटरमीडिएट एजुकेशन का जो सेटअप करेगा एडमिनिस्ट्रेशन और जो कंट्रोल ऑफ सेकेंडरी और इंटरमीडिएट एजुकेशन। दूसरा, एक there should be rigidity rigidity होनी चाहिए जो फ्रेम फ्रेमिंग होनी चाहिए यूनिवर्सिटी रेगुलेशंस की। तीसरा, यूनिवर्सिटी जो है हमेशा फंक्शन करे अपने centralised unitary residential teaching autonomous body पे और rather than a scattered affiliated college. Female, चौथा फीमेल जो एजुकेशन है वो अप्लाइड होनी चाहिए साइंटिफिक साइंटिफिक और जो टेक्निकल एजुकेशन है, टीचर्स ट्रेनिंग और इंक्लूड हो जिसमें those for professional और vocational college should be extended. इस पीरियड में क्या हुआ, 1916 से लेके 1921 तक सेवन न्यू यूनिवर्सिटीज़ जो थी वो came up at Madras Madras, Mysore, Patna, Banaras, Aligarh, Dhaka, Lucknow और ओसामिया। 1920 में जो गवर्नमेंट थी वो रिकमेंड करती है Sadler report to the provincial government. Education education under dyarchy. Education under dyarchy में क्या होता है कि जहाँ पे बताया था प्रोविंशनल लेवल पे दो पार्ट कर दिए गए थे, तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो रिफॉर्म थे एजुकेशन के वो शिफ्ट कर रहे थे कि जो प्रोविंशनल मिनिस्ट्रीज़ हैं और जो government stop taking direct interest in the education matter, क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो ग्रांट लिबरली लिबरली सेक्शन कर रही है सिंस 1902 से और now stopped. अब जो फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज उसकी वजह से प्रिवेंट हो जाती थी कोई भी सब्सटेंशियल एक्सपेंशन जो थी, बट स्टिल जो एजुकेशन थी वो धीमे धीमे ग्रीव करती रही, specially under the philanthropic efforts, मनुष्य मनुष्यता के कारणों। दूसरा हार्टोंग कमेटी, ये उन्नीस सौ उनतीस में आई थी और इसमें इंक्रीज़ कर दिया गया था जो नंबर है स्कूल्स का और कॉलेज का, जिससे led deterioration of education standard. Hartog जो कमेटी थी सेटअप करी गई कि वो रिपोर्ट करेगी जो डेवलपमेंट हो रहा है एजुकेशन का, और इसका जो मेन रिकमेंडेशन थी उसमें पहला emphasize should be given to the primary education पे ध्यान दिया जाएगा, बट जो नीड है नो हार्सी एक्सपेंशन और जो कंपल्शन है एजुकेशन का। दूसरा ओनली डिजर्विंग जो स्टूडेंट हैं should go in in for high school और इंटरमीडिएट स्टेज, वाइल जो एवरेज स्टूडेंट हैं should be divert to the vocational courses में आफ्टर एट्थ स्टैंडर्ड। जो इम्प्रूवमेंट था इन स्टैंडर्ड ऑफ जो इम्प्रूवमेंट था in standard of university education admission should be restricted. अब जो सर्जेंट प्लान था, जो सर्जेंट प्लान था ऑफ जो सर्जेंट प्लान था ऑफ एजुकेशन, ये जो सर्जेंट प्लान था, Sargent was the educational advice, Sargent क्या थे, एक एजुकेशनल एडवाइज़र थे to the government, was was worked worked out by the Central Advisory Board of Education in 1944, जो रिकमेंड करता था पहला कि एक प्री प्राइमरी एक प्री प्राइमरी एजुकेशन होनी चाहिए तीन से छः साल तक एज ग्रुप पे और फ्री होनी चाहिए। उसके बाद जो है।
यूनिवर्सल और कंपलसरी एलिमेंट्री एजुकेशन होनी चाहिए फॉर छः से ग्यारह साल के लिए age group. High school education होनी चाहिए फॉर ग्यारह से सत्रह साल तक ईयर्स तक। और इसके बाद for select for selected children के लिए। बाद में यूनिवर्सिटी कोर्स होना चाहिए तीन साल का आफ्टर हाई स्कूल और after higher secondary. High school जो है टू टाइप्स का, एक एकेडमिक होना चाहिए, एक टेक्निकल और वोकेशनल होना चाहिए। अब दूसरा जो एडिक्वेट एडिक्वेट टेक्निकल कॉमर्स और आर्ट एजुकेशन भी होनी चाहिए। तीसरा एबॉलिशन करना चाहिए इंटर इंटरमीडिएट जो कोर्सेज हैं। और चौथा कि लिक्विडेशन होनी चाहिए adult literacy in twenty years. पांचवा स्ट्रेस जो है वो टीचर्स की ट्रेनिंग पे फ़िज़िकल जो एजुकेशन है, फ़िज़िकल एजुकेशन और जो एजुकेशन है फिजिकली और मेंटली हैंडीकैप्ड के लिए। जो ऑब्जेक्टिव था लगभग क्रिएट किया गया विद इन चालीस साल के अंदर जो same level of education educational attainment है और ये प्रिवेल इन इंग्लैंड। ऑल्दो जो बोर्ड और जो कंप्रेसिव स्कीम थी ये propose it propose no methodology, कोई भी ऐसी मेथोडोलॉजी उन्होंने नहीं प्रपोज करी फॉर इम्प्लीमेंटेशन। लेकिन जो आइडियल्स थे इंग्लिश अचीवमेंट के may not have suited Indian conditions, लेकिन जो उन्होंने बनाया था वो पूरी तरीके से सूट नहीं कर पा रहा था इंडियन कंडीशंस को। Development of the vernacular education, अब ड्यूरिंग अर्ली नाइनटीन सेंचुरी जो वर्नाकुलर एजुकेशन थी was in the sorry state of the affairs. ये था, ये जो थी मोस्टली डिपेंडेंट थी on the contribution from wealthy zamindars. 1835 से 1836, 1836 के बाद 1838 में विलियम अधम रिपोर्ट जो थी वर्नाकुलर एजुकेशन इन बंगाल और बिहार में पॉइंट करती, पॉइंट आउट करती है जो डिफेक्ट आ रहे थे सिस्टम में वर्नाकुलर एजुकेशन। 1843 से 53 के बीच में, 1843 से लेके 1853 के बीच में जो ज, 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 जेम्स जोनाथन एक्सपीरियंस करते हैं कि जो नॉर्थ ईस्ट, जो नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस है, जो नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस है, वहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं उन्होंने ओपनिंग करी एक स्कूल, एक गवर्नमेंट स्कूल जिस, जिसका जो मॉडल स्कूल था वो ईच तहसीलदारी और जो नॉर्मल स्कूल थे वो जिसमें टीचर्स की ट्रेनिंग करी गई वर्नाकुलर स्कूल में। 1853 के बाद जो फेमस माइन्यूट हुआ लॉर्ड डलहौजी एक्सप्रेस करता है अपना स्ट्रॉन्ग ओपिनियन जो फेवर में होता है वर्नाकुलर एजुकेशन के। 1854 में वुड्स डिस्पैच आते हैं और इसका जो प्रोविज़न होता है कि वर्नाकुलर एजुकेशन होनी चाहिए, जिसमें पहला इम्प्रूवमेंट होना चाहिए स्टैंडर्ड का, दूसरा सुपरविजन होनी चाहिए बाय गवर्नमेंट एजेंसी, तीसरा नॉर्मल स्कूल होना चाहिए टू ट्रेन कर सकें टीचर्स को। फिर ये जो गिव इम्पिटस जो था to the cause of vernacular education 1854 से 1854 से 71 तक government paid paid some attention to secondary और वर्नाकुलर एजुकेशन, और जो नंबर था वर्नाकुलर स्कूल्स का वो भी इंक्रीज कर दिया गया by by more than five fourth, by more than five fourth. 1882 में जो हंटर कमीशन था, हंटर कमीशन था वो Held that state should make special effort for extension and improvement of the vernacular education. जो मास एजुकेशन थी was to be seen as instructing masses through vernaculars. 1904 में जो एजुकेशन पॉलिसीज़ थी, 1904 में जो एजुकेशन पॉलिसीज़ थी वो भी put up put special emphasis on vernacular education और ये इंक्रीज हुआ ग्रांट फॉर इट. 1929 में जो हर्टोंग हर्टोंग कमेटी थी, उन्नीस सौ उनतीस में हर्टोंग कमेटी थी, उसने प्रेजेंट करा एक gloomy picture of primary education. 1937 में ये जो स्कूल थे रिसीव करते हैं encouragement from the from the Congress ministries. अब जो development of the technical education, engineering college जो पहली बार रुड़की में खोला सेटअप किया गया था 1847 में। बाद में जो कलकत्ता कॉलेज था इंजीनियरिंग का वो आया 1856 में। 1858 में एक ओवरसीज स्कूल था एट पूना जो रेज कर रहा था status of Poona college of engineering और इसके बाद एफिसिलेट किया गया बॉम्बे यूनिवर्सिटी में। जो गोइंडी कॉलेज था इंजीनियरिंग ये एफिस्टेटेड टू मद्रास यूनिवर्सिटी। जो मेडिकल ट्रेनिंग थी वो भी स्टार्ट की गई जिसमें इस्टेब्लिश किया गया मेडिकल जो कॉलेज था कलकत्ता में 1835 में। लॉर्ड कर्जन जो थे did not did much to broaden the whole basis of professional courses होने चाहिए, जिसमें मेडिसिन थी, एग्रीकल्चर, इंजीनियरिंग, वेटरनरी साइंसेज और वो चाहते थे लॉर्ड कर्जन की एक एग्रीकल्चर कॉलेज होना चाहिए एट पूसा जो एक्ट एज से जो पेरेंट पेरेंट इंस्टीट्यूशन होगा सिमिलर इंस्टीट्यूशन की तरह ऑन अदर प्रोविंसेस में भी। Education of British policy evaluation of the British policy on education. Even जो इनएडिक्वेट मेजर्स थे government took for the expansion of the modern education जो गाइड कर रहे थे by concern other than philanthropic. जो गवर्नमेंट मेजर्स थे, जो गवर्नमेंट मेजर्स थे for promotion of the education were influenced by, पहला कि एक एजिटेशन होनी चाहिए, एक एजिटेशन होनी चाहिए in favour of modern education by enlightened Indians, जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं और जो ह्यूमैनिटेरियन ऑफिशियल्स हैं। बाद में जो नीड थी, जो नीड थी इंश्योर, ये जो नीड थी इंश्योर कर रही थी कि चीप सप्लाई होनी चाहिए एजुकेटेड इंडियंस की, जो मैन और इंक्रीज़ करें नंबर जो ऑफ सबऑर्डिनेट जो पोएट्स थे इन एडमिनिस्ट्रेशन और इन ब्रिटिश बिजनेस कंसर्न। दस इस तरीके से ये एम्फेसाइज करता था on English medium as the language of administration and of education. जो होप थी कि जो एजुकेटेड इंडियंस हैं, जो एजुकेटेड इंडियंस हैं वुड हेल्प हेल्प करेंगे expand market for British manufacturers in India. ये जो एक्सपेक्टेशंस थी, जो एक्सपेक्टेशन थी दैट जो वेस्टर्न एजुकेशन है would reconcile Indians to British rule, जो प्राइमरी जो particularly as it glorified glorified British conquerors और their administration.
जो ब्रिटिश चाहते थे कि वो यूज़ करें मॉडर्न एजुकेशन टू स्ट्रेंथ करना जो फाउंडेशन थी उनकी पॉलिटिकल अथॉरिटी इन इंडिया। दूसरा जो ट्रेडिशनल सिस्टम था इंडियन लर्निंग का, वो धीमे धीमे ग्रेजुअली डिक्लाइन हो रहा था for want of want of support, और क्योंकि स्पेशली आफ्टर 1844 जब ये डिक्लेयर करा जाता है कि जो एप्लीकेंट्स हैं वो for government employment should possess knowledge of English, इसलिए जो तीसरा जो मास एजुकेशन था वो नेगलेक्ट करी जाती है कि लीडिंग टू द विस्पर्ड जो इलिटरेसी फैल जाती है 1911 से चौरासी तक। 1911 में चौरासी परसेंट थी और 1921 में ये बानवे परसेंट होती है। अब बाद में क्रिएट करा जाता है एक वाइड जो लिंग्विस्टिक, एक, एक इससे क्या होता है, एक वाइड लिंग्विस्टिक और कल्चरल गल्फ बन जाता है बिटवीन द एजुकेटेड फ्यू और, और द अदर मासेस। फोर्थ, जो एजुकेशन थी वो पेड हो गई, पैसे पे निर्धारित थी, बिकॉज जो मोनोपोली थी अपर और जो रिचर क्लासेस की और सिटी ड्वेलर्स की। पांचवा, एक almost total there was an almost total जो नेगलेक्ट किया जा रहा था वुमेंस की एजुकेशन को, बिकॉज पहला कि जो गवर्नमेंट है did not want to arouse wrath of orthodox section, orthodox section पे ज़्यादा कुछ खर्च नहीं करना चाहती थी। दूसरा, it had no immediate utility for the colonial rule, कोई उसका इमीडिएट यूटिलिटी नहीं था जिससे कि कॉलोनी को रूल किया जा सके। दूसरा छठा कि जो साइंटिफिक और जो टेक्निकल एजुकेशन है, जो साइंटिफिक और टेक्निकल एजुकेशन है ये वॉज बाय एंड लार्ज जो नेगलेक्ट की गई थी 1857 के बाद। ये ये ओनली थ्री मेडिकल कॉलेज जो थे कलकत्ता में, बॉम्बे और कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, और बाद में ओनली वन जो इंजीनियरिंग कॉलेज था रुड़की में, which was open only to the Europeans and Eurasian, जो यूरोपियन और यूरेशियंस के लिए खोला गया था। इसी के साथ ये चैप्टर फिनिश होता है। Thank you.